सबसे पहला नियम, एका दशी बृत का, सबसे पहला नियम है कि आप जिस दिन बृत करो उसके एक दिन पहले भक्ती का संचार इस धरदय में कर लीजिए। शाम का समय जब आवे, रात्री जब होने लगे, शाम का समय आवे, और रात्री का आप जब भोजन गरण करो, तो उस भोजन में कोई ऐसा पदार्त गरण मत करिये, जिस पदार्त के कारण आपकी एका दशी बिगड़ जाए। स्रेश्ट बोजन गरण करिये दस में और एका दशी का दूसरा नियम बहुत ध्यान से सुनियेगा, जिस दिन आपकी एका दशी का ब्रत हो, उस दिन प्रयास करियेगा, कि अपने हाथ से किसी भी ब्रक्च की कोई पत्ति तूटे ना, अपने हाथ से किसी भी ब्रक्च की पोधे की, आपने हाथ से ना तूटे, बहुत ध्यान दीजेगा मारग एका दशी का ये दूसरा नियम है कि अपने हाथ से किसी पोधे की, किसी ब्रक्च की, किसी डाली की कोई पत्ती, कोई पत्ती ना तूटे, इसका प्रयास करें कितना सुंदर व्याक्यान कहा है, कितना सुंदर बंडन है मारग कि मात्र एका दशी का ब्रत कर लेने पर मात्र एका दशी का ब्रत कर लेने जो पूर्म में किया गया, हमारा पाप कर्म है, हमने किसी जीव की हत्या करी है, हमने किसी को कष्ट प्रदान करा है, हमने किसी को अपशब्द का है, हमने किसी को ताने दी है, हमने किसी को आडा तेडा का है, हमने किसी को गालिया दे दी है, मात्र एका दशी का ब्रत ही कर ल सारे दोस्त हमारे समाप्ती पर आजा अब एक विचार करिएगा थोड़ा सपने मन में अपनी चित्ते में अपनी प्रक्ती में एक बात उतारिएगा अपने मन में एक बात को उतार कर रखिएगा कि आप अपने पाप को अपने पाप कर्म को जिस दिन चिंड करने वाले हो समाप्त करने वाले हो अपने पाप को आप जिस दिन समाप्ती पर लेकर जा रहे हो तो उसके एक दिन पहले आपको प्रसंता होना चाहिए कि नहीं होना कि कल मेरा पाप कटने वाला है, कल मेरा पाप समापत होने वाला है, जो मैंने पाप करम करा है, वो समापत हो जाएगा, जो मैंने पाप करम करा है, वो कल समापत हो जाएगा, तो एक दिन पहले आपके चेरे पर प्रसंता हो कि ना हो, और चेरे पर वो प्रसंता आपके आना चा वरत रहेगा तो मेरग ना जाने कितना कितना पाप, कितना चांव, जूट, कितना प्रपंच वह समात हो जाएगा इस में मुझे परसनता हो टाप एकादसी के दिन कोई बट्च की कोई डाली की कोई क youpow ब्युक्तर की कोई प्थी ना तोड़िये जाए क्यों तो कहाँ अगर उस पति को हम तोड़ देते हैं ब्रक्छ की पति को या क्यारे में लगी हुई कोई डाली की पति को हम तोड़ देते हैं तो एका दशी का पुन्य फल प्राप्त नहीं होता है एका दशी का कोई फल हमारे खाते में नहीं जाए उन्य फल प्राप्त अब फिर बले तुम चाहे तुमने मोर्दन खाया हो चाहे तुमने फिर चिफसर खाई हो चाहे तुमने फिर बरत का कितना ही समान खा गयो और तुमने सोचा कि आज मेरी एका दशी है तो फिर उसका कोई कि जीविश्यू मंदिर में तुम जाते हो, शंकर जी का पूजन करते हो, उस्यू मंदिर को हलके में मत देना, ये मन में विचार करकर पूजन करना, कि मैं पारा जोति लिंग का पूजन इस मंदिर में कर रहे हूं। शंकर का कंकर और कंकर शंकर कभी अलग नहीं हो सकते हो, जो बारा जो तिलिंग का सुरूप होता है वो ये आपके नगर में, आपके गाउं में, आपके महले में, आपके छेतर में, जिस गाउं में आप पूजन करने जाते हो, शंकर का नमोदन करने जाते हो, उस गाउं में, जो शिवलिंग है उसका भी बल बड़ा बड़ा कि मैं बहुत हताश हो चुकी हूं बिमारी समाप्त नहीं हो रही है या मेरा दुख या मेरी तकलीफ है समाप्त नहीं हो रही है कश्ट मेरे मिटी नहीं है दुख मेरे समाप्त ही नहीं है तब बेल पत्री के जो बीच वाली प बहुत ध्याम से देखिएगा और समझ होगा। समझते हैं सब लोग मैं बैल पत्री की बड़ी पत्ति पहले नमबर की पत्ति और उसके नीचे की दो पत्ति उसके बीच की जो डंडी हो इस डंडी में चंदन का लेपन करकर ये बीच की जो भाग है डंडी है उसमें ये तो दो पत्ती हो गई एक ये पत्ती हो गई अब ये जो बीच का भाग है सब लोगों को देख रहे होंगे तो बीच का जो ये भाग है इस बीच के भाग पर चंदन का लेपन करक साथ दाने चावल के लेकर जब तुम्हें लग रहा है कि ये बिमारी समाप्ती नहीं हो रही पकड़ के बेड़ गई ये तो छूटी नहीं हो डॉक्तर अपना काम करें या कोई ऐसी बात है कि आदालत में कोई केस चल रहा है या प्रशासनी कोई तकलीफ हा रही है या अपने घर में कोई वेपार से जुड़ी हुई या कोई धन से जुड़ी हुई कोई प्रॉबलम है और वो समाप्ती नहीं हो रही बहुत बहुत आप लोगों ने कर लिया तब ये बेलपत्री यह बेलपत्री, इसके मद्द की जो ढंडी है इस मद्द की ढंडी में चंदन लगाकर साथ धने चावल के लेकर आप जब द्वार में से मंदिर के अंदर प्रवेश करते हैं जैसे मंदिर का मुख्य द्वार है मुख्य द्वार से मतलब संकर जी को जब जल चड़ाने के लिए हम लोग अंदर जाते हैं उसके पहले नंदी आ जाता है नंदी के भी पहले का जो दर्वाजा मंदिर का मुख्य द्वार उसको समझ अंदर प्रवेश करते हैं उसके पहले चन्नन लगी हुई बेलपत्र और साथ दाने चावल के हाथ में लेकर नंदी के सीधे हाथ की ओर से मतलब आपका भी सीधा हाथ है तो नंदी का भी सीधे हाथ की ओर से आप नंदी के कानों में अपनी बात को कहकर ये बेलपत्री और साथ दाने चावल के ओम नमस शिवाय बोलकर नमस शिवाय बोलकर या श्री शिवाय नमस तुब्यम कहकर डंडी का मुख असोक सुंदरी की ओर हो और शिवलिंग पर उसको समर्पित कर दो चावल के दाने के साथ केवल दो या तीन सौंबार आप करेंगे दीरे दीरे रोग में दवाई लगना पुरारंब हो जाएगी और रोग समाफ्ती पर जायेगा और आपका कारे भी सबते हैं दो या तीन सॉम्बार में ज़ादा आमको नहीं करना है, दो तीन सॉम्बार भी आपने कर लिया तो कर लिया ये बेलपत्र इसके मध्य की जो ये डंडी है, मध्य का जो भाग है, हम पहले भी एक बार कहें हैं, छोटी मोटी अगर कोई बात हो ना, छोटी मोटी अगर कोई बात हो, ज्यादा बड़ी भी नहीं, छोटी मोटी भी हो ना, और तुम संकर जी के मंदिर में जल चड़ाने ज कि बात बाबा से थेकर चड़ा क das लोटा भरा गुए जो जल है वो समर्थित कर दो बाबा्सुन लेटा चौटी मोटी तो यह आप ऐसे कितने लोग हैं जो शिवालाय में जल चड़ाने के लिव कि जाते हैं शंकरजी के मंदुरु हुआ किसीसे मत कियो इqi बिपदा है दुख है तकलीफ है कश्ट है अपने बाबा से तेरे चरणों की सेवक कृपा करना बरस्पती महराज ने अपनी माता इस मरती का कहना माना और प्रबास छेत्र में जाकर बरस्पती बाबा ने शिवलिंग का निर्मान करा पार्थिव शिवलिंग का निर्मान करकर पूजन करना प्रारम करी, माताएं आकर कहती थी नहीं हो सकता, शिव नहीं सुनेंगे, इंद्र ने देखा, और इंद्र ने देखकर ब्रस्पती बाबा की हसी उड़ाई, क्या शंकर जी पे जल चड़ाने से शंकर सब कुछ दे सकते इंद्र हसरा है, इंद्र को हसिया, जब यक्ति को बहुत सारा ज्यान का अजिर्न हो जाता है, अहंकार जादा बढ़ जाता है, सत्ता का मत बढ़ जाता है, जब यक्ति को बहुत अभिमान घेर लेता है, और उसको लगता है कि लोग मेरी सुनते हैं, तो वो कुछ भी बोल जिसके शरीर में कहीं गाठ पढ़ रही हो चाहे वो बच्चा दानीन हो चाहे वो चेश्ट में हो चाहे कहीं पर भी हो शिवजी पर चड़ा हुआ जल जब हाथ में जेलो तब उस समय पर या तो पंचाप्षर या श्री शिवाय मंत्र का जाप करते लेकर शिवजी की चड़ी एक बेलपत्री को लेकर शंकर भगवानों के मंदिर के ही बार बीर भद्र का नाम लेकर मनी भद्र का नाम लेकर दर्वाजे के बाहर बेट कर उसका हाचमन करकर उस बिलपत्री को वहीं पर खाना चलू कर दो भले हप्ते में दो बार खाओ दीरे दीरे गाट करना प्रारब हो जाएगी दिल से कहूं आप लोगों से आप स्विकार करिएगा दुख की घड़ी में कोई आए चाहे ना आए अगर आपने दिल से करजा हो गया समस्या विकट हो गई तकलीब बढ़ गई दुख बढ़ गया आप संकर भगवान के मंदिर में जाकर ये जरूरी नहीं है कि आप सी हो कर आए या कहीं जाए आप तो आपके घर के पास में जो श्यू मंदिर हो उस मंदिर में एक लोटा जल चड़ाना चालू कर दो दीरे दीरे दुख काटना प्रारम कर दें काटेगा दुख बस जल चड़ाने का एक नियम है शिर्जी का शंकर भगवान को जो जल चड़ाया जाता है दुख काटने के लिए तकलिफ काटने के लिए कस्ट मिटाने के लिए तो एक नियम है शंकर भगवान का जल चड़ाने का जो नियम है जल चड़ाने का नियम है जब हमारे उपर दुख होता है तकलीफ होती है कश्टो होता है बड़ी दिक्कत परेशानी होती है तो हम जल चड़ाते हैं तो उस जल को चड़ाने का नियम है पहले गणेजी का स्थान, कार्टीके का स्थान, अशुक सुन्दरी की जगा, फिर माता पारवती की पीठी का, उसके बाद जला धारी को इसमर्ण करकर, जल धीरे धीरे शंकर भगवान पर छोड़ा जाता है, जब धीरे धीरे शिवजी पर जल चड़ाएं, उसके बाद में आप अपने मन की कामना जब जल चड़ाते जाएं और बाबा से कहते जाएं बाबा, रोज कामना कहने की जरूरत नहीं है, एक बार आप कामना करो, और उसके बाद जल चड़ाना प्रारम करो, और उसको कहना जरूर, तेरे दरवार से कोई खाली नहीं गया मेरे शंभू, मै में नहीं जानती में तो इतना जानती हूं कि कंकर शंकर है और तू सुनता ज़रूर है कि अगर दुख है तकलीप है कश्ट तो यह से चड़ा दो और अगर मन करा इस डारेक्ट श्यूजी पर चड़ाना हो तो तुम्हारी मर जी शिव तत्व किसको कहते हैं संकर का गुणगान शिव का इस्मरण भगवान शंकर का मंतर जाप किसको कहते हैं ये वही समझ सकता है जिसके भीतर शिव समाया होगा महाराज शिव महापुरान तो यहां तक कहती है कि आपका कोई काम अटक रहा है कोई काम नहीं हो रहा बहुत परिशान हो गए बहुत थक गए उस काम के लिए सब के हाथ भी जोड़ लिए सब के पास होकर आ गए और वो काम बड़ी नहीं रहा तो निवेदन करते हैं गी के दिये में काली तिल डाल कर सुंबार के दिन शंकर जी के मंदर के सामने तुम रुका जी का नाम लेकर दिया लगा कर जिस काम को तुमने दुनिया के आगे कहे कर देख लिया करकर देख लिया छूटेगा नहीं अगरन्यों कोई साहज नाम नहीं है तुम रुका जी का कौन है तुम रुका जिसका व्याख्यान श्यूमाहा पुरान में बारंबार आता है जिसकी भक्ती की स्रिष्टता देवरिशी नारत से भी प्रवल्वानी गई है देवरिशी नारत को तो कई वारा भी मान आ गया एक वर भगवान विष्णों के सामने जाकर करते हैं कि मेरे वराबर नाम नहीं लेता कोई तुमारा भगवान संकर के सामने जाकर करते हैं कि काम देव को मैंने जीत लिया ब्रह्मा जी के पास जाकर करते हैं कि स्रिष्टी का निरापरण करना आपका काम है पर मैं सारी स्रश्टी का भ्रमन कर लेता हूं एक छण में जो देवरिशी नारत इंद्र के सामने जाकर कते कि तुम्हें सत्ता का आधिपत्य सताना जताना नहीं आता आधिपत्य कैसे कते हैं वो जानते नहीं हो आप वो देवरिशी नारत जिन एंकार को छोड़ने के पर उसमें भी प्रवल तुम रुखा जी जो महापुराण की कठा कर रहे हैं उसमें भी प्रवल जिनका नाम मात्र पहले भी कहा जिस नारी का गर्व ना थेरे रजस्वला धर्म का साथवा दिन जन्नारी छे दिन तक काम ना करे साथवा दिन रजस्वला धर्म का सफेद आकड़े की जड़ को बुलवा कर उसको शंकर भगवान के शिवलिंग पे से तुम रुखा जी का नाम लेकर 21 बार घुमा कर कमर में लाल धागे में बांद ले तीन चार पांच महिने में ज़्यादा से ज़्यादा गर्वट थेर जाए विश्वास रखकर शिवजी का नाम ले तुम रुका कैसमे ज़्यादा कुछ नहीं बने तो शंकर के मंदिर में जाकर घीके दिये जलागे पांच दिये लगागे और ज़्यादा कमी पढ़ रही हो धन की संपदा की सत्ता की कोई प्रॉपर्टी कोई तुकान कोई धन्दा पानी नहीं चल रहा बहुत कष्ट में हो बहुत तकलीफ में हो तो महाराज एक सुआट चावल के दानों को केसर में भिंगो कर केसर के पानी में केसर या करकर पकाना नहीं है पकाना नहीं उसको कच्चा चावल केसर में भिंगो कर एक सुआट दाने संकर को मद्द रातरी में शिवरातरी के दिन सूरियस्त के बाद रात के बारा बजे से पहले कभी भी शंकर कुछ चड़ा दो समर्पित कर दो और वही अक्षच के राने उठा कर वापिस रख लेना ब्रह्म मौरत में सुबा चार बजे बस फिर वावा पे सोब देना जित्ती शिवरात्रियां आती जाएंगे उतना धन बढ़ता चले जाएगा संपून